आज अपने 14-2-1 में भाईयो पेड़ी में खाद गर रहा और यह दो भीगे का नमबर है भाईयो आप गुन्ना देखो क्या जवासता है थोड़ी सूरच की रोशनी पढ़ लिए और रंग देखो आप कहते हैं 14-2-1 पीला रहता पीला रहता भाईयो देखो कितना काला रंग है और भाई गास तो बहुत हो रही है आपको इसमें इस प्रेमार हूंगा पेड़ी देखो क्या लाजवाब है एक-एक मेड़े में दद्दस पंदर पंदर कर ले हैं लोगिन भाईयो है तो हिसाब से जाद है मंगर यह सब गन्ने बन जाएंगे इसमें यही खास है बहुत सांदार वाली पेड़ी है मैंने इसकी वीडियो पहले भी गियर रखी है अब यह चोदर दोसे एक पेड़ी में बढ़िया और कुछ भाईयों गिरता भी काम है और वाईयों इसमें कीटना से लगा दिया ना तो कोई टोबोरर है इसमें किसी भी पत्ते में इस पर गिंडार तो लग रही थी वैसे स्टेम्ट अब देखो आप गोप कितनी का दिये मैंने भाईयों साय पर मैथिन और एक हमारे मील वालों ने दीती रिवाइवर नाम से दवाई थी भाईयों मिलाया का मार दी थी मैंने इनमें सब पेडियों में इस्प्रे कर दिया था उनकी बीडियों तो बनाना सका खेला था मैं और भाईयों से लगाने के बाद में कोई भी मक्षी मच्छर कीट कुछ नहीं है और रंग बहुत सांदार है पेड़ी का बेलकुल काली हो भाईयों आज इसमें पानी लगा रहे हैं और रंग बहुत काला है आप अगर इसके गन्ने देखोगे तो क्या सांदार हो है यह कुछ में दस वारे 15-20 तक गन्ने है भाईयों इसमें मट्टी निचड़ पाईयों बयाली सिंची पर है और भाईयों जहां थोड़ा सा पोग इसकी समय समय पर वीडियों आपको दिखाते रहेंगे वह यह तजरुए के उस पर मैंने है यह कल्ले चिपवा दिये थे हैं बहुती सांदार अल्ल हो गए देखो भाईयों कितना बड़ा मेड़ा है यह पांच बिट से जादे लंबा हो गया मैं खड़ा हूं और मुस्त भी उच्छा निकल गया कहते हैं बढ़ता नहीं बढ़ता नहीं बाईयों इतनी बड़ी तोब बर की दूस्री पेड़ी सुरू हो गई यह बीडियो थोड़े ऐसी चले है मामना वीडियो नबनाया पाई और टोबबर की दूसरी पीड़ी शुरू हो गई है भाई यो खेतों में जागे सुगा साम जाओ सुगा सुरज निकलने से पहले है और साम कू सुरज छिपने के बाद देखो गे तो आप टोबबर की तितली आपको पत्ते बैठी भी मिलेगी और आप कोई भी किसी भी दवाई का कीट ना सकता अच्छी जो आपके दोरें मिल जाती है दुकान दार तो पूचके उसके स्प्रे कर दो क्या फादा भाईयो ये अंडे दे दे फिर लारवा फिर वो गोब में बढ़ जा फिर किसान देखता है बोले यार अभी तो कुछ ना लग रहा है इसमें मार जब फिर देखता रहे यार टोब बोलर लग गया जब एक बार भाईयो सुड़ी अंदर बढ़ गई गोब में तो भाईयो से कोई दवाई निमारती है और अभी आप इसमें स्प्रे कर दोगे तो सुरू में ही खतम हो जागा इंड़ा भी हो जागा और लारवा भी खतम हो जागा और तिजली भी खतम हो जाएगी तो भाईयो ऐसा ना है दवाई का किसी का ज़्यादा लंबा समय कर रि तो फिर मुस्की लिए कोई भाई यो बचाने वाला लगने को किसान भाई यो इतनी लागत आ लिया है समय पर लगाओ ऐसा नहों कि समय से चूको फिर मट जा जा लागत फिर भी लगानी है दबाई फिर भी डालनी है और बाद में भी लगानी है तो भाई है दवाई समय से लगाओ और टितली का जो पिरिटे वह भी दो डाई महीने का है दवाई अपना सर कर देती है बाद में फिर दवाई भी असना करती इतने दूसरी तीसरी पीड़ी आएगी इतने इस प्रे माट दो तो डो डाई महीने भाई निकल जा आपने और जब दो महीने निकल जाना तो भाईयो वही दबाई अपना अच्छा असर करती है तो भाईयो इसमें आज पानी लगा रहे हैं और आप देखो कलर कैसा पेड़ी का और आपको मारतिस की पेड़ी भी दिखाऊंगा हाथ उठायके भी आदमी नीचमकेगा उसमें इतनी भारी पेड़ी आज इसमें भी खात गिरवाएंगे इसमें पानी चलेगा तो भाईयो 14201 ता यह और इतनी बेहत्रीन पेड़ी हो रही है भाईयो 42 इंची पर बोया और आप सस्ता सा भी कीटना से मारत होगी नहीं भाईयो कोई भी टोपोरर के लिए तो इतली चमक रही है तो भाईयो वह भी काम कर जाता यह नहीं कि हम महेंगाई बाला लायक होई काम करेगा चलंबे समय हर दवाई का 40-45 दिन का रिजल्ट है कोई भी दवाई इस समय इतनी टेंपरेचर हाई है कि कोई भी दवाई 40 दिन से एक महिने से 30 दिन से उपर कोई के दवाई काम ही नहीं कर रही तो भाईयो वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को लाइक करो चै चैनल सब्सक्राइब करने बाद में चैनल को शेर भी करो नमस्कार